हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग CTET 2019 की तैयारी कर रहे हैं, उसमें हम लोग देख रहे हैं ईवीएस। ईवीएस हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT की बुक से। यहाँ पे हम लेके चल रहे हैं क्लास फिफ्थ की NCERT की बुक, एनवायरनमेंट की, पर्यावरण अध्ययन की। इसमें हम लोग कुछ चैप्टर कर चुके हैं कंप्लीट। कौन कौन से चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिए, आइए देख लेते हैं। पहला चैप्टर कंप्लीट, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां। तो आज हमारा चैप्टर कौन सा होगा? आज हम देखेंगे चैप्टर दस और ग्यारह, बोलती इमारतें और सुनीता अंतरिक्ष में। आप लोग CTET के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ से क्वेश्चन आराम से देखने को मिलेगा। कई क्वेश्चन पूछे गए हैं, बोलती इमारतें और सुनीता अंतरिक्ष में, सेम टू सेम क्वेश्चन। या इवन यहाँ तक हम आप लोग आप लोगों को बताते हैं कि जो EVS के क्वेश्चन है, जो पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चन है, पेडागॉजी छोड़ करके शब्दों का सेम सेम शब्दों का यूज हुआ है NCERT की बुक से। आप लोग ध्यान से देखिएगा वीडियो, पूरा चैप्टर देख लीजिएगा तो पंद्रह नंबर आपके फिक्स हो जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को। और फ्रेंड्स, आप सभी लोग वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। बस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग लाइक करते रहिएगा, हमें मोटिवेट करते रहिएगा, हमें भी पता चलता है कि हाँ ठीक है, आप लोग पसंद कर रहे हैं जो भी हम पढ़ा रहे हैं। और नहीं पसंद कर रहे हैं तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या चीज़ है और आप लोग क्या चाहते हैं। फीडबैक हमेशा की तरह देना ना भूलिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दसवां चैप्टर हमारा बोलती इमारतें, बोलती इमारतें। यहाँ पे आप देखिए ये पहुँचे गोलकुंडा, पहुँचे गोलकुंडा। यहाँ पे आप लोगों को एक क्वेश्चन मिला होगा, कब का क्वेश्चन है? आपके NCERT से ही क्वेश्चन पूछा गया था CTET 2018 में, 9 दिसंबर को जो पेपर हुआ था 2018 को, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था गोलकुंडा किला किसने बनवाया, गोलकुंडा किला किसने बनवाया। आप लोग ये क्वेश्चन ध्यान से सुन लीजिए। ऑप्शन इसमें दिया गया था पल्लव राजवंश, बी था चोल राजवंश, सी था चालुक्य राजवंश, डी था काकतीय राजवंश। तो आप लोग इसे देख लीजिएगा क्या इसका उत्तर यहाँ पूरे चैप्टर में मिलता है कि नहीं मिलता है। तो ध्यान से इस क्वेश्चन को दिमाग में रखे रहिएगा। आगे हम चलते हैं, इस चैप्टर को हम पूरा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गोलकुंडा के बारे में दिया गया, फिर उसके बाद आते हैं जहाँ पे इम्पोर्टेंट दिखेगा हम वहाँ पे बताते हैं। फिर यहाँ पे देखिए बुर्ज के बारे में इम्पोर्टेंट दिया गया है। तो यहाँ देखिए बुर्ज है, देखो बुर्ज दीवार से ज़्यादा ऊंचे होते हैं, तो बुर्ज के बारे में है। ये किले की बाहरी दीवार, इस किले की बाहरी दीवार में कितने बुर्ज हैं? 87।
मोटी दीवारें, चौड़ा गेट और इतने सारे बुर्ज, सुरक्षा के कड़े, कितने कड़े इंतज़ाम थे। यानी कि सुरक्षा के इंतज़ाम के रूप में क्या क्या होता था आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आगे देखिए, यहाँ पे सोचो, बच्चों से पूछा जा रहा है इतने सारे बुर्ज क्यों बनाए गए होंगे, तो इतने सारे बुर्ज सुरक्षा के लिए बनाए गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, बुर्ज में ये बड़े बड़े छेद क्यों बने होंगे। यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे बुर्ज में ये यहाँ इस तरीके से यहाँ पे छेद बने हुए होते हैं, ठीक है। तो बुर्ज में बड़े बड़े छेद बाहर देखने के लिए बने होते हैं, ठीक है। और फिर है सीधा सपाट दीवार में झांकने में, सीधा सपाट दीवार से झांकने में और एक ऊंचे बुर्ज से झांकने में क्या अंतर होगा। तो सीधी सपाट दीवार से झांकने में आप छिप नहीं सकते हैं, बुर्ज से झांकने में आप क्या कर सकते हैं, छिप सकते हैं और ये सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण होता है। आगे बुर्ज के पीछे, यहाँ पे देखिए बुर्ज के पीछे खड़े हुए छेदों में से देखने वाले सिपाहियों को हमला करने में क्या मदद मिलती है। तो क्या मदद मिलती है, छुप कर हमला कर लेते हैं, यही हेल्प उन्हें मिलती है, ठीक है। आगे देखते हैं किले में कितना कुछ। अब यहाँ पे देखिए, यह किला राजा ने अपने रहने के लिए बनवाया होगा, यह कितना पुराना होगा। तो बाहर लिखा था कि 1518 से लेके 1687 तक यहाँ कुतुब, कुतुब शाही सुल्तानों ने एक के बाद एक राज किया है। नाम इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है फिर उससे पहले 1200 में एक किला मिट्टी का बना था और यहाँ दूसरे राजाओं का राज था, यानी कि शासन एक के बाद किसी दूसरे राजा का चलता रहता है, ऐसे पीढ़ी दर पीढ़ी होता रहता है। किले का नक्शा भी बोर्ड पे लिखा था और इस नक्शे में कितने सारे बाग और कारखाने दिख रहे हैं और देखो किले के अंदर कई सारे महल भी हैं। तो इसका क्या मतलब निकलता है, इसका मतलब ये निकलता है कि यहाँ पर सुल्तान के अलावा और भी बहुत सारे लोग रहते थे, किसान और कारखानों में काम करने वाले लोग भी रहते थे, यानी कि कह सकते हैं फिर तो यह पूरा शहर ही होता होगा, ठीक है। आगे देखते हैं अब सुल्तान का महल। सुल्तान के महल की क्या खासियत है वो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर भी कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। उस ज़माने के इंजीनियर, तो सोचो आज भी इंजीनियर जब मकान बनाते तो कई जगह कई जगह बरसातों में सीलन आ जाती है। यहाँ तो छत पर पानी के फव्वारे चलते थे, तभी इमारतें कितनी समझ से बनाई गई थी। सोचें कि 500 साल पहले लोग कैसे रहते थे, दिमाग में कई सारे सवाल आते हैं, जैसे पानी इतनी ऊंचाई पर कैसे चढ़ता होगा। तो वहाँ भी उस टाइम भी इंजीनियर लोग काम करते थे, किस तरीके से टेक्निक से बनाया जाता था। तो यहाँ पे देखिए फव्वारे कैसे, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, फव्वारे कैसे चलते होंगे? फव्वारे मशीन से चलते हैं, ठीक है। हवा और रोशनी का क्या इंतज़ाम होता होगा उस टाइम पे, हवा और रोशनी का क्या इंतज़ाम होता होगा? हवा और रोशनी के लिए दरवाजे, खिड़कियाँ, रोशनदान ये सब बनवाए जाते थे और आज भी वो बनवाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सामने चित्र में, सामने के चित्र में दीवार पर की गई नक्काशी को ध्यान से देखो। इतनी सुंदर बारीक नक्काशी करने के लिए किन औजारों का इस्तेमाल होता होगा? तो किन औजारों का, हथौड़ी, छेनी, इन सब का इस्तेमाल होता रहा होगा।
तो यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन और पूछा गया है, हमारे देश में आज भी कई जगह बिजली नहीं, पर जिन घरों में बिजली है अगर वहाँ एक हफ्ते तक बिजली ना आए तो कौन-कौन से कामों के लिए मुश्किल होगी। तो ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है, हम पंखा नहीं चला पाएंगे, टीवी नहीं चला पाएंगे, कंप्यूटर ये सब नहीं चला पाएंगे। और कहने का मतलब अगर एक लाइन में बोले तो आधुनिक उपकरणों का इस्तेमाल हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आगे यहाँ पे देखिए, हाँ यहाँ पे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया, अगर तुम देखिए बताओ और लिखो में, अगर तुम गोलकुंडा का नक्शा देख के बताने को कहा गया, हम नक्शा आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको नक्शा मिलेगा, देख रहे हैं गोलकुंडा किले का नक्शा। तो यहाँ पे नक्शा देख करके अब यहाँ पे पूछा जा रहा है ना बोडली दरवाज़ा, यहाँ पे देखिए ये मिलेगा आपको, ये, ये मिलेगा, ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा रहा है, अगर तुम बोडली दरवाजे के किले के अंदर देख रहे हो तो कटोरा हौज किस दिशा में है। कटोरा हौज, तो कटोरा हौज आप देखना पड़ेगा कहाँ पे है, यहाँ पे हमें तो दिख नहीं रहा है, आप लोग देख के दिशा बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लेते हैं जो आगे का क्वेश्चन है, अगर कोई बंजारा दरवाजे के अंदर आ रहा है तो कटोरा हौज उसकी किस दिशा में होगा, तो आप लोग दिशा बता सकते हैं। मोती महल, महल कैसे पहुंच जाओगे, मतलब दिशा है इसके बारे में पूछ, पूछी जा रही है। किले की बाहरी दीवार पर कितने दरवाजे दिख रहे हैं, गिनकर बताओ किले में कितने महल हैं, पानी के लिए क्या क्या इंतजाम दिख रहे हैं। ये छोड़िए, ये सब नक्शे से है, ठीक है। अब ये नक्शा हो गया, इसको भी छोड़िए। ये हमले क्यों, यहाँ पे देखिए अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हमें मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए तोप के बारे में बच्चे पूछ रहे हैं, शैलजा पूछ रही है तोप तो कुतुब शाही सुल्तान की ही होगी। तो यहाँ पे दीदी बता रही तोप का इस्तेमाल औरंगजेब ने किया। यहाँ पे देखिए तोप का इस्तेमाल औरंगजेब ने किया, जानते हो औरंगजेब बादशाह की पूरी फौज बंदूकों और तोपों के साथ यहाँ हमला करने आई थी, पर वह किले में घुस भी नहीं पाई, उसकी पूरी सेना आठ महीनों तक बाहर ही बैठी रही। अब यहाँ पे देखिए यानी कि तोप का इस्तेमाल किसने किया, औरंगजेब ने किया। आगे आपको इम्पोर्टेंट देखने को मिलेगा, बादशाह या राजा सभी का खेल होता है कि अपना क्या कर सके, अपना राज्य फैला सके, छोटे छोटे राजा और सुल्तानों से अपना रिश्ता जोड़ सके और उन्हें अपने इलाके में शामिल कर सके। इसके लिए कभी तो दोस्त और कभी चापलूसी से काम चलाते थे, कभी कभी परिवार में शादी कराकर या फिर हमला करके अपने राज्य का विस्तार करते थे। इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब पूछती कि इतनी तोपों और बंदूकों के साथ भी बादशाह की सेना अंदर क्यों नहीं घुस पाई, तो इतनी सारी मोटी दीवारें थी नक्शे में, तो दीवार से लम, लगी एक लंबी गहरी खाई भी दिखती थी, तो सेना अंदर कैसे आती, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए, अगर सेना दूसरी तरफ से आने की कोशिश करती तो बुर्ज पर बैठे सिपाहियों को दूर दूर सब कुछ साफ नजर नज़र आ जाता था, तो इसलिए हमला आसानी से नहीं हो पाता था, ठीक है। अब यहाँ पे चर्चा कर, करो की तरफ चलते हैं। क्या तुमने हाल ही में सुना है, क्या तुमने हाल ही में सुना है कि किसी देश ने दूसरे देश पर हमला किया हो? तो ये सभी तो ऐसे क्वेश्चन हैं जो बच्चों से पूछे जाएंगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं। पता करो कि हमला क्यों हुआ होगा, जो भी रीज़न हुआ, जो भी रीज़न रहा हो, किस तरह के हथियार इस्तेमाल किए गए थे, किस किस तरह का नुकसान हुआ, ये सब छोड़िए, पता करो। श्रीधर ने किले में जो तोप देखी थी वह कांसे की बनी थी। यहाँ पे एक चीज़ ये देखिए, ये क्वेश्चन आप देखिए कांसे ये पूछा गया था, कांसे किससे मिलके बने होते हैं, कांसे में कांसे किसकी मिश्र धातु है, कांसा किसकी मिश्र धातु है, पूछा गया है क्वेश्चन। क्वेश्चन तो यहीं से लिया गया। आप लोग अगर ध्यान से देखेंगे तो समझ में आएगा। तुमने कभी कांसे की कोई चीज़ देखी है? हाँ, कांसे का मोमबत्ती स्टैंड होता है, मूर्तियाँ होती है सबसे मेन, ठीक है। आगे यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे लिखा है ना, गहरी खानों में तांबा और टिन कैसे निकालते थे, पिघलाते होंगे, फिर कैसे उनसे सुंदर सुंदर चीज़ें बनाते होंगे। तो यहाँ पे देखिए तांबा और टिन देखने को मिला, ठीक। अब आगे देखते हैं, तुम्हारे घर में आसपास कांसे की कौन सी चीज़ें थी या आज भी हैं, रंग से पहचानने की कोशिश करो कौन सी चीज़ें तांबे की, पीतल की और कांसे की बनी हैं। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखिए, जब टेलीफोन नहीं था, दीदी हमारे राजा के महल में एक जगह खड़े रहने के लिए कहकर खुद फतेह दरवाजे पर चली गई हो और आवाज़ आई, होशियार मैं सुल्तान अबुल हसन हूँ, मुझे गाना बजाना और कुचिपुड़ी नृत्य बहुत पसंद है। तो इनके बारे में लिखा गया है कि उन्हें क्या क्या पसंद था, ये लाइन इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पानी का इंतज़ाम, ये बहुत ही पुरानी पेंटिंग है। अब ये सोचो बैलों का इस्तेमाल क्यों हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे बैलों का इस्तेमाल क्यों हो रहा है? बैलों का इस्तेमाल पहिया चलाने के लिए हो रहा है, पानी खींचने के लिए हो रहा है, ठीक है। अब यह अंदाजा लगाओ बैलों के घूमने से इस डंडे के ठीक नीचे लगा ड्रम किस दिशा में घूमेगा, किस दिशा में घूमेगा? घड़ी के विपरीत दिशा में घूमेगा, ठीक है। उसके साथ लगा दांतेदार पहिया फिर किस दिशा में घूमेगा, आप लोग बताइएगा, हाथ के इशारे से बताओ। एक तो मैंने बता दिया, देखो दांतेदार पहिए से लगा डंडा जमीन के नीचे से जाकर किस पहिए से जुड़ा है, किस पहिए से जुड़ा है?
बड़े पहिए से जुड़ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बैलों की नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए बैलों के घूमने से डिब्बों की माला पानी को कैसे ऊपर चढ़ाती है। देखिए यहाँ पे ध्यान से देख लीजिए, आपको दिखाते हैं। खाली डिब्बा जब नीचे जाता है, ये खाली खाली डिब्बा जब नीचे जाता है तो उसमें पानी भर जाता है, यहाँ से वो पानी भर लेता है, और यह जब डिब्बा ऊपर आता है तो उसका पानी यहाँ पे खाली होकर के नली में बह जाता है इस तरीके से, ठीक है। समझ आ गया? अब आगे देखते हैं। अब क्या कुछ पता चला कि किस तरह पानी को कुएं से निकालकर टैंकों में भरा जाता होगा? समझ आ गया? कुएं के पानी को बिजली से चलने वाले पंप से निकालकर टैंकों में भरा जाता है, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे देखिए, तुमने इस तरह आगे है, तुमने इस तरह एक दूसरे से जुड़े पहियों का इस्तेमाल होते हुए और कहाँ देखा है? जैसे साइकिल में गियर और कहीं। तो इस तरह एक दूसरे से जुड़े पहियों का इस्तेमाल पानी निकालते समय मोटर में देखा है और साइकिल में देखा है, आप सब बता सकते हैं। और फिर अपने आसपास देखो और पता करो कि आज ज़मीन के नीचे से पानी को ऊपर तक कैसे चढ़ाया जाता है, कैसे पहुंचाया जाता है, मोटर से, ठीक है। अब यहाँ पे बिजली से पानी को ऊपर तक कैसे चढ़ाया जाता है, बिना बिजली के पानी को ऊपर कैसे चढ़ाएंगे? बिजली मोटर से पानी नीचे से खींचकर ऊपर चढ़ाती है, बिना बिजली के आप जो भी नल वगैरह से पानी नीचे से खींचा जाता है। ये मतलब ये साधन हो सकता क्यों आवाज़ें निकालते और उनकी गूंज सुनते हुए हम इस मेहराब के नीचे से गुजरे। मेहराब जो इस तरीके से आर्च की संरचना का बना होता है, जो इंग्लिश में आर्च होता है जिसे हम हिंदी में कहते हैं मेहराब, ठीक है। तो अब यहाँ पे आगे चलिए देखते हैं महल में क्या कर रहे हैं, उनके कपड़े कैसे हैं, उनके सामने कौन कौन से पकवान पेश हो रहे हैं, लेकिन बेचारे हैं इनके फिक्रों में और हाँ किस भाषा में बातचीत कर रहे हैं, तो इससे कुछ हमें मिलेगा। सुल्तान अपने महल के दरवाजे में बैठे हैं, उनके कपड़े कैसे हैं, पारंपरिक हैं जैसे राजा पहनते हैं। वे बहुत सारे जेवर पहने हुए हैं, उनके लिए तरह तरह के शाही पकवान पेश हो रहे हैं। वे अपने मंत्रियों से दूसरे राजा द्वारा आक्रमण की बातें कर रहे हैं, मंत्रणा कर रहे हैं, और वे जो उनकी भाषा रही होगी उस तरीके से वो बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये लिखा है, इस गतिविधि के जरिए बच्चों को यह सोचने के लिए प्रोत्साहित करें कि उस समय के रहन सहन, व्यवसाय, खान पान आदि कैसे रहेंगे। इन विचारों को वे अलग अलग तरीकों से व्यक्त कर सकते हैं, जैसे अभिनय करके, चित्र बना के, कहानी बना कर या किसी और तरीके से। तो बात समझ में आई? कहने का मतलब जैसे अभी बच्चे जो सोच रहे थे वो हमने बताया कि किस तरीके से राजा कौन से कपड़े पहने रहे होंगे, कौन से जेवर पहने रहे होंगे, क्या कुछ था, क्या खा रहे होंगे, तो वही चीज़ें, ठीक है। फिर आगे क्या है, आप ये देखिए, उनके महल पर फव्वारे तो चल ही रहे होंगे ना, अंदर से महल आलीशान पर्दों और कालीनों के साथ कैसा लग रहा है और गुलाब चमेली की फूलों खुशबू कहाँ खुशबू कहाँ से आ रही है? बागों से आ रही होगी। फिर उसके बाद किस किस चीज़ के कारखाने देख पा रहे हैं? तो कारखानों में कितने लोग काम कर रहे हो, उन लोगों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, कितने देर तक काम करते होंगे? तो ये सारे क्वेश्चन आप लोग बना मतलब लिख सकते हैं, कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चन पूछे भी नहीं गए। म्यूजियम पहुँचे, गोलकुंडा देखकर वापसी में ये बच्चे हैदराबाद के म्यूजियम पहुँचे। कहाँ पे? हैदराबाद के म्यूजियम, जिसे हिंदी में संग्रहालय कहते हैं। म्यूजियम में बहुत पुरानी चीज़ें रखी होती हैं, इंपॉर्टेंट है। इस म्यूजियम में गोलकुंडा किले के आसपास खुदाई के दौरान मिली चीज़ें भी थी, जैसे बर्तन, औजार, जेवर, हथियार वगैरह। म्यूजियम में ये सारी चीज़ें रखी जाती हैं जो कि खुदाई वगैरह में मिली हुई होती हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, ये बर्तन के टुकड़े भी संभाल कर इस शीशे की अलमारी में क्यों रखे हैं? वह देखो, छोटी सी प्लेट तो कांसे की है, नीला टुकड़ा तो चीनी मिट्टी का सा लगता है। तो कहने का मतलब आप यहाँ पे देखिए कांसे के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आगे देखिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लिखो, तुमने आसपास किस किस तरह के बर्तनों का इस्तेमाल होते देखा है? इसको छोड़िए, अपने दादा दादी से पता करो कि उनके समय में और किस किस तरह के बर्तन इस्तेमाल में लाए जाते थे। पीतल, तांबा, मिट्टी के बर्तन, ये सब। क्या तुम भी कभी म्यूजियम में गए हो या उसके बारे में सुना है वहाँ क्या क्या होता है? अगर आप लोग गए हैं तो बताइएगा। तो वहाँ पे बहुत पुराने सामान जैसे राजाओं कपड़े, हथियार, बर्तन, पेंटिंग, ये सब रखे जाते हैं, ठीक है। क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई पुरानी इमारत है जिसे देखने के लिए लोग आते हैं, तो कौन सी है? तो अगर पास में है तो लाल किला हुआ या फिर बहुत सारी चीज़ें आप बता सकते हैं। ताजमहल है, ठीक है। ये सब छोड़िए। ये देखिए, ये कितनी पुरानी है, तुम्हें कैसे पता लगी? तो बच्चे तो ये किताबों में, किताबों से पढ़कर बताएंगे ये कितनी पुरानी है, लगभग 400 साल पुरानी है। तुम्हें कैसे पता लगा? क्योंकि अभी किताब में मैंने पढ़ा। और किस रंग की है? तो अगर आप ताजमहल के बारे में बता रहे हैं तो 400 साल पुरानी, ठीक है। और किस रंग की है? सफ़ेद रंग की है। क्या उसमें कुछ खास तरह के डिज़ाइन बने हैं बताओ? तो ख़ास तरह के डिज़ाइन बता सकते हैं। क्या उसमें कुछ खास तरह के, अब फिर उसमें कौन लोग रहते हैं? उसमें कोई नहीं रहता है। अब क्या वहाँ क्या क्या काम होता होगा? वहाँ कोई काम नहीं होता, वहाँ लोग घूमने आते हैं। क्या अभी भी उसमें लोग रहते हैं? वहाँ अब कोई नहीं रहता है।
ठीक है, बच्चों से इतिहास के स्रोतों के बारे में बात करें, जैसे नक्शे, चित्र, खुदाई से निकली चीज़ें, किताब, किताबें, हिसाब के दस्तावेज़ आदि, ये सब ये सब बताने का मेन मतलब मकसद था। अब यहाँ पे देखो लिखा है, तुम भी अपना म्यूजियम बनाओ। रजनी केरल के मल्लापुरम ज़िले के एक सरकारी स्कूल में पढ़ाती है। ठीक है, उन्होंने अपनी क्लास के बच्चों के साथ मिलकर आसपास के बहुत से घरों में पुरानी चीज़ें जमा की, जैसे पुरानी लकड़ियाँ, छतरियाँ, लकड़ी लकड़ी की खड़ाऊ, बर्तन वगैरह, ये सब। उन्होंने आजकल ये सब चीज़ें जैसी होती हैं वह भी देखा। फिर बच्चों ने और रजनी मिलकर प्रदर्शनी लगाई। ये सब छोड़िए, यहाँ पे देखिए लिखा है, संगीता को लगता है कि म्यूजियम में पुरानी संगीता को लगता है कि म्यूजियम में पुरानी चीज़ें संभाल कर रखना बेकार है। तुम उसे कैसे समझाओ कि म्यूजियम का होना ज़रूरी है? म्यूजियम में बहुत पुरानी वस्तुएं रखी जाती हैं जो हमें प्राचीन काल के लोगों के रहन सहन और उनकी संस्कृति के बारे में बताती है, इसलिए म्यूजियम बहुत ज़रूरी है। इस तरीके से हम समझाएंगे। तुम्हें क्या लगता है इस पाठ का नाम बोलती इमारतें क्यों रखा गया है? इस पाठ में बहुत सारी इमारतों के बारे में बताया गया है, इसीलिए इस पाठ का नाम क्या रखा गया है? बोलती इमारतें, जो कि बिल्कुल सही है। तो ये चैप्टर यहाँ पे होता है कंप्लीट। फ्रेंड्स, चैप्टर पढ़ाने में बहुत टाइम लगता है इस तरीके से, फिर भी हम शॉर्टकट में जल्दी से चलने के चक्कर में जो कुछ भी छूट गया हो आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं, पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चलते हैं और आप लोग अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा।
फ्रेंड्स, आप लोगों को evs के और जितने चैप्टर हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे मिल जाएंगे, तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के लिंक ओपन करके और सारे चैप्टर देख सकते हैं। तो पहले जो पहले हमने सवाल आपसे पूछा था, सवाल कौन सा था? गोलकुंडा किला किसने बनवाया? विकल्प आप सभी के सामने था, तो कौन सा ऑप्शन सही होता है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए हम आपको विकल्प दे देते हैं। विकल्प ए था पल्लव राजवंश, बी था चोल राजवंश, सी था चालुक्य राजवंश, डी था काकतीय राजवंश। तो ये भी आप देख लीजिए, क्या ये ऐसे क्वेश्चन इसका आंसर आपके इस चैप्टर में मिला? नहीं मिला। यानी कि जो कुछ भी वर्ड यहाँ पे मिल रहे हैं उसके बारे में आपको डिटेल स्टडी भी करनी है, यानी कि आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत थी। तो 2018 में ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you.